किसान भाइयों नमस्कार, मैं पिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, कई किसान भाई नाथ सीड्स कंपनी के गेहूं बीज नवनाथ NW01 के बारे में जानकारी चाहते हैं, तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से नाथ सीड्स के नवनाथ NW01 के बारे में ही बात करेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। किसान भाइयों, नवनाथ NW01 नाथ सीड्स जैसे अच्छी कंपनी का बीज है। यह लगभग 120 दिन की अवधि में पककर कटाई के लिए तैयार हो जाता है। इसके पौधे की हाइट 85 से लेकर 95 सेंटीमीटर तक होती है। इसका पौधा बिल्कुल सीधा खड़ा रहता है। यह तने का मोटा होता है। इसके हर पौधे से 12 से लेकर 15 कल्ले तक मिल जाते हैं। मध्यम लंबाई का होने के कारण नवनाथ की फसल विपरीत मौसम होने पर भी गिरती नहीं है। कम अवधि का होने के कारण इसकी बुआई हम अगेती एवं पछेती यानी नवंबर के पहले सप्ताह से लेकर 25 दिसंबर तक कर सकते हैं। अन्य किस्मों की अपेक्षा कम अवधि का होने के कारण इसमें केवल दो सिंचाई की आवश्यकता होती है। यह उन किसानों के लिए बढ़िया किस्म साबित होती है जिन किसानों के पास कम सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है या पछेती बुआई के लिए एक बढ़िया किस्म की तलाश है। इस किस्म की बुआई हम उन सभी क्षेत्रों में कर सकते हैं जहां गेहूं की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। एक एकड़ खेत की बुआई के लिए केवल 40 किलोग्राम बीज लगता है। इसकी बाली लंबी होती है, उसमें दाने भी अधिक होते हैं। दाने मजबूत, चमकदार एवं वजनदार होते हैं। फसल पकते समय चलने वाली गर्म पछुआ हवाओं के कारण दानों में दूध सूखने की समस्या नहीं आती है, यानी गर्म हवाओं की वजह से दाने मरते नहीं हैं। नवनाथ गेहूं से बनी रोटी सफ़ेद, स्वादिष्ट एवं पौष्टिक होती है, क्योंकि इसमें 11.5% तक प्रोटीन की मात्रा होती है। इस किस्म में रस बीमारी आने की संभावना बहुत कम होती है, यानी यह जंग बीमारी के लिए ज़बरदस्त सहनशील है। प्रति एकड़ पैदावारी की बात करें तो किसान बताते हैं कि इससे प्रति एकड़ 16 से लेकर 20 कुंतल तक गेहूं की पैदावारी मिल जाती है। इसके रेट की बात करें तो प्राइवेट बीज की दुकान से पचास रुपये प्रति किलो की दर से मिल जाता है। किसान भाइयों, नाथ कंपनी का नवनाथ गेहूं बीज एक बढ़िया किस्म है। कम अवधि या कम सिंचाई में गेहूं की बढ़िया पैदावारी चाहते हैं तो नाथ सीड्स का नवनाथ NW01 आपके लिए बढ़िया किस्म साबित होगी। किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।